नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel नौकरी एग्जाम वाला में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम SSC CGL combined graduate level recruitment online form 2019 के बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों इसके शॉर्ट नोटिफिकेशन यहाँ पर हम आपको बता देते हैं। Staff selection commission SSC are invited to online application form for the combined graduate level CGL 2019 examinations. Those candidates who are interested to the following vacancies can read the complete details before apply and apply online before the last date. यहाँ पर दोस्तों हम इसके खास जानकारियों की तरफ एक बार ध्यान दे लेते हैं। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की एडवर्टाइजमेंट है SSC combined graduate level examination 2019। Short detail इसकी एक बार नज़र डाले लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिसका नाम है नौकरी एग्जाम वाला। दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है जिसका नाम है नौकरी एग्जाम वाला, तो आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के लाल बटन के सामने आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबा दें, जिससे आपको आने वाली हमारी नई वीडियो का मैसेज मिल जाएगा और आप सबसे पहले हमारी वीडियो को देख पाएंगे। यहाँ दोस्तों हम जान लेते हैं इसकी महत्वपूर्ण डेट्स के बारे में, साथ ही क्या इसकी एप्लीकेशन फीस है। तो सबसे पहले इसकी डेट के बारे में यहाँ देख लेते हैं। एप्लीकेशन की जो डेट है वो स्टार्ट हो रही है, एप्लीकेशन बिगिंस 22/10/2019, यानी 22 अक्टूबर से ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो गए हैं। Last date for apply online, online आप आवेदन कर सकते हैं 25 नवंबर 2019 तक, वो भी शाम को 5 बजे तक। उसके बाद यहाँ पर fee payment, last date fees payment या शुल्क का भुगतान आप कर सकते हैं 27 नवंबर 2019 तक शाम 5 बजे तक। फिर ऑफलाइन ई चालान से भी आप पेमेंट कर सकते हैं और उसकी लास्ट डेट है 29 नवंबर 2019। Exam date tier first exam की डेट पहले से ही सुनिश्चित कर दी गई है, जिसकी एग्जाम 2 से 11 मार्च 2020 के दौरान कंडक्ट कराए जाएंगे। टायर सेकंड का एग्जाम जो होगा, tier second and third tier के लिए एग्जाम होंगे 22 से 25 जून 2020 के बीच में। साथ ही tier exam date tier fourth यानी उसकी डेट अभी जल्द टायर सेकेंड और टायर थर्ड एग्जाम के बाद में नोटिफाई की जाएगी। इंटरव्यू की डेट भी बाद में नोटिफाई की जानी है। अब यहाँ पर हम एक नज़र डाल लेते हैं कि एप्लीकेशन फीस कितनी है। दोस्तों जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेशन कैंडिडेट्स के लिए एप्लीकेशन फीस होगी 100 रुपये, जो जनरल और ओबीसी दोनों के लिए सेम है। एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेटों के लिए फीस से छूट दी गई है, यानी उनके लिए कुल फीस जो होगी वो 0 है। ऑल कैटेगरी फीमेल कैंडिडेट्स भी फीस से उन्हें भी छूट दी गई है। जो फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, चाहे वो एससी हैं, ओबीसी हैं, जनरल हैं, एसटी हैं या पीएच हैं, उनको भी फीमेल कैंडिडेट्स को भी फीस से छूट दी गई है। अब आता है बात कि आप फीस का पेमेंट कैसे करें। तो दोस्तों फीस का पेमेंट करने के लिए आप fee can be payment by through debit card, credit card, net banking और pay the exam fees through the offline e challan fee mode. Submit fee State Bank of India from any branch, यानी स्टेट बैंक की भारत में स्थित किसी भी बैंक शाखा से आप ई चालान के माध्यम से भी फीस का पेमेंट कर सकते हैं। अब बात आती है दोस्तों इसकी वैकेंसी में कि आपकी एज एलिजिबिलिटी बनती है या नहीं, आपकी योग्यता एज के अकॉर्डिंग, आयु के अकॉर्डिंग बनती है या नहीं। वैकेंसी डिटेल, हाँ, एज लिमिट या आयु की गणना 1 जनवरी 2020 को की जाएगी, यानी आपकी एज मैक्सिमम 30 साल होनी चाहिए। कम से कम मैक्सिमम जो एज है वो कैंडिडेट्स की 30 साल होनी। मैक्सिमम एज लिमिट 1 जनवरी 2020 को 20 से काउंट की जानी है। अधिकतम कैंडिडेट की आयु 30 साल होनी चाहिए। रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए SC, ST और PH candidates के लिए 5 साल की अतिरिक्त छूट अवेलेबल होगी। एक नज़र वैकेंसीज पर यहाँ पर हम डाले लेते हैं। सबसे पहले नंबर 1 पर असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, ये इसके लिए अधिकतम एज है 30 साल और bachelor degree in any stream eligibility होनी चाहिए किसी भी विषय में ग्रेजुएशन। दूसरा असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, इसमें भी बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, इस सेंट्रल सेक्रेटरीट सर्विस में है, इसकी मैक्सिमम एज 20 से 30 वर्ष रखी गई है। Bachelor degree in any stream. Assistant section officer, bachelor degree in any stream, ये इंटेलिजेंस ब्यूरो IB में वैकेंसी है। Assistant section officer ministry of railway में bachelor degree in any stream.
Assistant section officer ministry of external affairs, age 20 से 30 वर्ष maximum, bachelor degree in any stream. Assistant section officer armed forces headquarters में है, bachelor degree in any stream. Assistant ministry और departments, other departments, bachelor degree in any stream. Inspector of income tax, इसके लिए क्वालिफिकेशन है bachelor degree in any stream, maximum age 30 साल। इंस्पेक्टर सेंट्रल एक्साइज और इंस्पेक्टर प्रिवेंटिव ऑफिसर, इनके लिए भी बैचलर डिग्री क्वालिफिकेशन रखी गई है किसी भी सब्जेक्ट में। Inspector examiner, assistant enforcement officer revenue departments, maximum age 30 साल, bachelor degree in any stream. Sub inspector CBI, bachelor degree in any stream. Inspector post department of post में ये किसी भी विषय में ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। Inspector assistant, inspector in central bureau of narcotics में मैक्सिमम एज 30 साल, bachelor degree in any stream. Assistant superintendent ministry department organisations, maximum age है इसके लिए भी 30 साल और bachelor degree in any stream. Divisional accountant, ये ऑफिस ऑफ कैग, इसके लिए भी एनी स्ट्रीम में यानी किसी भी सब्जेक्ट में बैचलर डिग्री होना आवश्यक है। सब इंस्पेक्टर NIA, इसमें मैक्सिमम एज 30 साल और किसी भी विषय में बैचलर डिग्री होनी चाहिए। Junior statistical officer statistics and programme implementation 32 साल है इसके लिए maximum age, bachelor degree in any stream with at least 60% mark in math subject in 12th standard या bachelor degree with statistics subjects. Statistical officer grade second, registrar general of India, maximum 30 साल एज है, बैचलर डिग्री होनी चाहिए स्टैटिस्टिक्स में। ऑडिटर, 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 इन सभी में एज रखी गई है 18 से 27 साल के बीच में मैक्सिमम एज, और किसी भी विषय में बैचलर डिग्री होना आवश्यक है। Junior accountant, junior accountant, senior secretariat assistant UDC, government central government office या मिनिस्ट्री में ये वैकेंसी है, 18 से 27 वर्ष मैक्सिमम एज रखी गई है, बैचलर डिग्री किसी भी विषय में होनी चाहिए। Tax assistant CBDT and CBEC 18 से 27 वर्ष मैक्सिमम और मिनिमम एज है, बैचलर डिग्री किसी भी विषय में होनी चाहिए। साथ ही सब इंस्पेक्टर नारकोटिक्स ब्यूरो में भी इसके लिए भी 18 से 27 वर्ष एज, बैचलर डिग्री किसी भी विषय में। अपर डिवीजन क्लर्क मेल, जो केवल मेल के लिए है, ये DTE general border record road organisation MOD में, और किसी विषय में ग्रेजुएशन होना चाहिए। दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड हैं इन वैकेंसीज में तो सबसे पहले नोटिफिकेशन को ज़रूर पढ़ लें ऑनलाइन अप्लाई करने से पहले। आगे बढ़ने से पहले नौकरी वाला एग्ज़ाम हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटे के बटन को दबाना ना भूलें। नए यूजर्स अप्लाई करने के लिए https://ssc.nic.in registration on /home पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लॉगिन करने के लिए कंप्लीट करें फॉर्म कंप्लीट। अगर आप एसएससी के लिए पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो एसएससी की साइट पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसका एड्रेस है https://ssc.nic.in/registration/home। उसके बाद फॉर्म को कंप्लीट करने के लिए आपको जाना होगा एसएससी की वेबसाइट, मेन वेबसाइट पर ssc.nic.in पर। अगर इससे ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट https://ssc.nic.in पर। दोस्तों इस वीडियो में आपको ssc graduate level 2019 के बारे में सभी जानकारियां मिल गई होगी। अगर इससे ज़्यादा जानकारी आप चाहते हैं तो एप्लीकेशन नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लें ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही अपने दोस्तों में वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अगर चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही सब्सक्राइब बटन के सामने आने वाले घंटे के बटन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको आगामी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सकेगा। धन्यवाद।